नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। इस वक्त की बड़ी खबर के साथ आपसे मैं जुड़ी हूं। एक बार फिर से Manish Sisodia केजरीवाल को तगड़ा झटका। rouse avenue court ने Manish Sisodia की हिरासत को 6 जुलाई तक के लिए बढ़ा दिया गया, यानी कि अभी जमानत नहीं मिलेगी, जमानत याचिका खारिज कर दी गई है। कल भी झटका लगा कोर्ट से। और आपको बता दें, लगातार केजरीवाल और aam aadmi party समर्थकों को यह करारा झटका है, क्योंकि Manish Sisodia के लिए कोर्ट की सख्त टिप्पणियां आ रही है। एक टिप्पणी नहीं, लगातार एचसी जो है वो सख्त टिप्पणी कर रही है और कोर्ट ने भी कह दिया इनका व्यवहार ठीक नहीं है, अगर हम इनको जमानत दे देते हैं तो आगे ये जांच के सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं। शक्तिशाली व्यक्ति है। देखिए, जनता ये बात करने लगी दर्शकों कि यहां पर सत्येंद्र जैन वाला फंडा अपनाना होगा। अब जनता कह रही है कि वो वॉशरूम में फिसल गए, गिर गए, उन्हें चोट लग गई, इसके बाद उन्हें जमानत दे दी गई है। ऐसे ही कोई हथकंडा Manish Sisodia को अपनाना होगा। ड्रामेटिक वे में इन्हें बाहर अब निकलने की इजाजत मिलेगी, नहीं तो अब तो नहीं मिलेगी। अब मैं आपको बता दूं कि मैं ये बात क्यों कह रही हूं। देखिए, पुख्ता सबूत हैं कोर्ट के पास, CBI के पास पुख्ता सबूत हैं, इसी वजह से लगातार उनकी मुश्किलें बढ़ रही हैं। वरना ये कभी ऐसा नहीं हुआ है कि कोर्ट ऐसे बोल दे कि व्यवहार ठीक नहीं है। व्यवहार ठीक नहीं है मतलब ये जनता के लिए भी हानिकारक होंगे, जनता के लिए हानिकारक हो गए हैं, इसीलिए इतने बड़े स्तर पर शराब घोटाला कर दिया, कमीशन बढ़ा दी गई। और आपको बता दें, जिस तरीके से फायदा पहुंचाने का काम किया गया है Manish Sisodia के द्वारा आबकारी नीति में, कहा जा रहा है कि इतनी बड़ी गाजगिरी है कि आप दलदल में फंस चुके हैं। यही कारण है कि आज तीसरी या चौथी बार इनकी जमानत याचिका को खारिज कर दी गई है। 6 जुलाई तक अब अंदर रहेंगे सिसोदिया जी। अब मैं आपको बताती हूं इनसे जुड़े पूरे मामले को। देखिए, एक तो इनके सरकारी गवाह बनने को रेडी हो चुके हैं शरत रेड्डी। कल इनको बहुत बड़ा झटका लगा। शरत रेड्डी को कहा गया है कि वो सरकारी गवाह बन सकते हैं। उन्हें कोर्ट ने, आपको बता दें, उनकी सभी सजा को माफ कर दिया है कोर्ट ने और वो सरकारी गवाह बनने को तैयार है शरत रेड्डी। ये भी कहा उन्होंने कि मुझे जान माल की हानि है और उनके बयान को सुरक्षित रख लिया गया था। और इसके साथ ही आपको बता दें, जिस तरीके से कहा गया है हलफनामे में, केजरीवाल के ऊपर भी गाज गिर सकती है, क्योंकि किंग पिन Manish Sisodia हैं और जिस तरीके से सुकेश चंद्रशेखर ने तारे खोली, किंग पिन तो ऐसा लग रहा है पूरे शराब माफिया के केजरीवाल ही हैं, क्योंकि देखिए केजरीवाल के इशारों पर ही काम होता है। दिल्ली में एक फाइल भी वो नहीं संभाल पाते हैं, ये तो बात अलग है, लेकिन देखिए उनके शब्दों के बिना एक मयान से तलवार भी नहीं हिलती, ऐसा है दिल्ली सरकार के कानून, जिस तरीके से दिल्ली सरकार संभालते हैं arvind kejriwal। arvind kejriwal के इशारों के बिना एक काम दिल्ली के अंदर नहीं होता है और इतने बड़े स्तर पर घोटाला तो जरूरी है नहीं ही हुआ होगा। और ऐसे में इस शराब घोटाले से जुड़े तार अब arvind kejriwal के नंबर दो कद रखने वाले बड़े नेता, पूर्व उप मुख्यमंत्री, अठारह विभागों के मालिक Manish Sisodia के ऊपर बहुत बड़ा सदमा यह है। छह जुलाई तक उनकी न्यायिक हिरासत rouse avenue court ने बढ़ा दी है। दर्शकों, आपको मैं बता दूं कल क्या हुआ था। देखिए, Manish Sisodia के वकील ने ये याचिका डाली थी कोर्ट के अंदर कि Manish Sisodia के सुरक्षाकर्मी ने उनको खींचा है। और ये भी आपको मैं बता दूं कैसे बेबुनियाद ये साबित होता है। देखिए, यहां पर उनको खींचा गया, ये कहा Manish Sisodia के वकील ने। Manish Sisodia जब मीडिया से बातचीत कर रहे थे। अब एम के नागपाल न्यायाधीश ने क्या कहा? न्यायाधीश ने साफ तौर पर पहले निर्देश दिया कि पूरे सीसीटीवी को खंगाली जाएगी और सुरक्षित रखे सीसीटीवी फुटेज को। अब मैं आपको बता दूं, एम के नागपाल की कल सख्त टिप्पणी Manish Sisodia के लिए आई थी। क्या कहा एम के नागपाल? जरूरत होगी तो मीडिया को बैन करेंगे। ये क्यों कहा, ये भी मैं आपको बता देती हूं। देखिए, सुरक्षाकर्मी ने उन्हें खींचा, गले से उनको खींचा गया, ऐसा कहना था सिसोदिया जी का और उनके वकील का। उसके बाद आपको बता दें, दिल्ली पुलिस ने एक याचिका डाली कि कृपया Manish Sisodia को ना मिलने दिया जाए किसी से, क्योंकि हमें बहुत ज्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है उनको पेश करने के दौरान। यानी उनकी पेशी के समय इतने कार्यकर्ता वहां मौजूद रहते हैं, इतने जमावड़े aam aadmi party के लगे होते हैं, मीडिया कर्मियों के इतने जमावड़े होते हैं कि हमें उनको पेश करना अत्यधिक मुश्किल होता है। और उसी याचिका पर सुनवाई करते हुए आपको बता दें, कोर्ट की सख्त टिप्पणी थी कि लगातार अब हम मीडिया को भी बैन करेंगे, पहले तो सीसीटीवी फुटेज को सुरक्षित रखा जाना चाहिए। अब देखिए, कहा जा रहा है कि लगातार ये जो दावे हैं ये झूठे हैं, ये कहीं ना कहीं जमानत नहीं मिल पा रही है, इसकी बौखलाहट ही है कि कुछ कुछ हथकंडे Manish Sisodia अपनाते हुए नजर आते हैं। अब मैं आपको बता दूं, शरत रेड्डी सरकारी गवाह बनने को तैयार हो गए। इसके पहले दिनेश अरोड़ा ने स्वीकारा था, वो भी सरकारी ब-, गवाह बनने को तैयार थे। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं, सुकेश चंद्रशेखर ने बहुत लंबे व्हाट्सएप चैट को जारी कर दिया था और कहा था कि ये तो ट्रेलर है, अभी पिक्चर बाकी है। यानी कि सुकेश चंद्रशेखर जो महाठग है, जो अभी जेल में बंद है, जिसके बाहर आने की कोई गुंजाइश तो फिलहाल पैदा नहीं हो रही है और अभी उसको देश का महाठग घोषित किया जा चुका है। अब ऐसे में देखिए, जब सुकेश जैसे व्यक्ति ऐसे बोल गए हैं कि केजरीवाल के तार जुड़े हुए हैं, पूरे शराब आबकारी नीति में जो बदलाव है इन्होंने ही किया है, यही मास्टरमाइंड है कि कविता का नाम आना, साउथ ग्रुप से नेक्सस होना। और देखिए, साउथ ग्रुप के भी कई ऐसे कारोबारी हैं जिन पर गाजगिरी है और सबसे बड़ा नाम इसमें आपको बता दें इनके करीबी दिनेश अरोड़ा का है।
दिनेश अरोड़ा की भी बहुत बड़े स्तर पर मिली भगत थी, बूची बाबू की थी। ये मैं आपको बड़े बड़े नाम सुना रही हूं। हालांकि Manish Sisodia उनतीसवें आरोपी हैं इस पूरे आबकारी मामले में, उनतीसवें आरोपी जिन पर गाज गिरी। दर्शकों, अब मैं आपको बताती हूं आगे की कहानी क्या हुआ है। देखिए, CBI की पूरक चार्जशीट में Manish Sisodia, बूची बाबू, गोरंटला, अर्जुन पांडे, अमनदीप दल को आरोपी बनाया गया है। rouse avenue court ने 27 मई को Manish Sisodia, अर्जुन पांडे, बूची बाबू और अमनदीप ढल को नोटिस जारी किया है किया था और आज मामले के आरोपी अर्जुन पांडे ने अदालत में उपस्थित होने से छूट देने को कहा, जहां कोर्ट ने Manish Sisodia के दो वकील और उनके एक दोस्त से rouse avenue court लॉकअप में मिलने की इजाजत दी। कल मैं आपको बता दूं कि Manish Sisodia को कोर्ट से तगड़ा झटका लगा है। वो केवल एक अपने संबंधी से मिल पाएंगे, परिवार से मिल पाएंगे और केवल अपने वकीलों से मिल पाएंगे। और इसी सुनवाई पर एमके नागपाल ने कहा था कि हम मीडिया को बैन करेंगे। कल भी बड़ा झटका, आज डबल झटका। ये दोहरे झटके लगने से aam aadmi party में अभी सदमा है और लगातार aam aadmi party के समर्थक आपको बता दें चिल्ला रहे हैं, अपना गुस्सा दिखा रहे हैं कि कोर्ट जो है ये गलत कर रही है। लेकिन देखिए, कोर्ट यही है, संविधान यही है, कानून यही है, भारत देश का संविधान अलग है, अब इसको तो मानना पड़ेगा। aam aadmi party नहीं मान रही होगी, ये अलग बात है। लेकिन आपको मैं बता दूं कि Manish Sisodia को अब केवल कम लोगों से मिलने की इजाजत दी गई है, यानी उनके केस को जो देख रहे केवल वो वकील, परिवार का कोई एक सदस्य या उनके एक दोस्त। मतलब समझ जाइए, बहुत बड़ी मुश्किल Manish Sisodia की बढ़ी हुई दिखाई दे रही है। इसके साथ ही आपको बता दें, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए Manish Sisodia को आज पेश किया गया था। कल ही ये बात हुई थी कि दिल्ली पुलिस की याचिका थी, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होनी चाहिए, तो एमके नागपाल ने सुनवाई की थी कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ही होगी, Manish Sisodia की पेशी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ही होगी। तो अब देखिए, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का जरिया यहां पर मिलने नहीं दिया जाएगा, 6 जुलाई तक अंदर रहेंगे। ये बता रहा है कि पुख्ता सबूत लगे हैं और ऐसे में कोर्ट अब देखिए क्या फैसला तय करती है। फिलहाल तो आपको मैंने बता दिया, लगातार CBI को आदेश दिया गया है कि वो जांच के सिलसिले में आरोपी की चार्जशीट की एक प्रति और संबंधित दस्तावेजों की एक प्रति उपलब्ध कराए। CBI को ये जांच के लिए निर्देशित किया गया है। पूरा मामला मैंने आपको फ्रेम करके बता दिया है किस तरीके से Manish Sisodia की मुश्किलें दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। aam aadmi party कटघरे में खड़ी दिखाई दे रही है और arvind kejriwal अकेले पड़ते दिखाई दे रहे हैं। देखने वाली बात होगी जांच की आंच केजरीवाल तक कब जाती है। बहुत शुक्रिया, जो भी आपकी राय हो आप कमेंट बताइए।